साथियों, योग में शुचिता यानी स्वच्छता का बहुत बड़ा रोल है और सफाई जो स्वच्छता है वो हमारी, उसको तीन भाग में विभाजित करूंगा आज आपसे चर्चा करने के लिए। एक तो वातावरण की स्वच्छता, एक हमारे अपने तन की शरीर की स्वच्छता और दूसरा तीसरा हमारे मन की स्वच्छता। जो वातावरण की स्वच्छता है, सफाई है, वो आसपास की सफाई, गंदगी ना हो, शुद्ध वायु हो, ऐसा प्रयास हो, आसपास का जितना भी है धूल हो, धूल बिल्कुल ना हो, इस तरह की स्थिति हो कि बाहर से हम गंदगी ना हो। दूसरा कि जो तन की स्वच्छता है, तन की स्वच्छता को भी दो भाग में हम लेके चलेंगे, अपने शरीर की तन की यानी बाह्य भाग की स्वच्छता और अपने भीतर की जो हम आहार लेते हैं, अपनी आंतों की जो स्वच्छता वो। <clears throat> तो इसमें जो बाहर की स्वच्छता वो हमारे कपड़े, जूते, हमारा स्नान, दैनिक स्नान, दांत अच्छी तरह प्रतिदिन साफ करना, दो बार साफ करना, नाखून हमारे साफ हों, बिल्कुल ऐसे कटे हों कि उसमें गंदगी का बिल्कुल कोई नाम निशान ना हो। हमारी नाक की स्थिति, नाक के अंदर की स्थिति, आँख की स्थिति, आँख की सफाई, दिन में दो बार <clears throat> शीतल जल से आँखों को धोना, और यहाँ तक कि जब शौच के शौच करें तो उसके बाद जो शौच को साफ़ करने का भी एक तरीका है, उसमें भी जो फोल्ड्स होते हैं वो हमारे साफ़ नहीं हो पाते, उसको भी साफ़ करने का एक तरीका है। और भीतर की स्वच्छता में हम जो भोजन लेते हैं वो हम कैसा लेते हैं, शुद्ध हो, सात्विक हो, <clears throat> हमारे अंगों की स्वच्छता हो जिससे कि detoxification प्रोसेस फास्ट हो हमारा, हमारे वात पित्त कफ का संतुलन हो और सात धातुएं हमारी वो संतुलित मात्रा में है। और ये जो फेफड़ों से हम सांस लेते हैं, छोड़ते हैं, ये सांस हमारी जो है फेफड़ों से प्राणायाम के माध्यम से हम अपने शरीर को पूरे को, रक्त को शुद्ध कर सकते हैं, पूरे शरीर के अंगों को स्वस्थ कर सकते हैं, स्वच्छ कर सकते हैं। तो पहली तो वातावरण की स्वच्छता थी, दूसरी तन की स्वच्छता, तन में बाहर के तन स्थिति और भीतर की स्थिति, और इसके बाद तीसरी जो स्वच्छता आती है आती है वो मन की स्वच्छता आती है। जो माइंड है इसमें जो गंदगियाँ इकट्ठी रहती होती रहती हैं, इसके ऊपर जो बहुत सारे अनुभव, नेगेटिव एक्सपीरियंस मन के ऊपर बने रहते हैं और सबकॉन्शियस जो माइंड है हमारा उसके ऊपर इस तरह की बातें छपती रहती हैं, ये हमारी संस्कार बन जाते हैं, प्रारब्ध के रूप में चलते हैं आगे। वो हमारा स्वच्छ कैसे हो, तो वो अंतःकरण की शुद्ध शुद्धता हमारी हो, ऐसा हमारा प्रयास हो। द्वेष, वैमनस्य, क्रोध, चिड़चिड़ापन ये कम से कम हो, न्यून हो, और ना ही हो तो बहुत अच्छा है। क्रोध में, चिड़चिड़ाहट में बड़ी दिक्कत शरीर को आती है, हमारे टॉक्सिन्स बॉडी में बढ़ जाते हैं। और नकारात्मक सोच को भी कम करें और अपना जो मन है उसको शांत रखें, स्वस्थ रखें और सहज रखें, क्योंकि मन की स्वच्छता और मन की शांति दोनों बहुत ज़रूरी है। तो इस प्रकार से ये वातावरण की स्वच्छता और तन की स्वच्छता और मन की स्वच्छता, तीन का शुद्ध होना बहुत ज़रूरी है।